Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत है आपके चैनल में। और यहाँ पर हम करने जा रहे हैं अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 का जो प्रश्न पत्र आया हुआ है, माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल का भौतिकी भौतिक शास्त्र का जो प्रश्न पत्र आया है कक्षा ग्यारहवीं का, आज हम देखेंगे इसका हल। प्रश्न पत्र बहुत बढ़िया था, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा बच्चों को, ऐसे ही क्वेश्चंस आए जो बच्चों ने शायद पढ़े नहीं थे, परंतु वैकल्पिक प्रश्न मुझे थोड़े से सरल समझ में आए, थोड़े से नए प्रश्न दिए थे यहाँ पर मैं कहूँगा माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल ने, और ये एक अच्छी पहल है कि बच्चों को एक नया नॉलेज से जोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो आइए मित्रों, देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारे मुख्य काम की। और तो पहला सवाल नंबर एक, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहला सवाल है यहाँ पर कि माप 6.320 जूल में सार्थक अंक क्या हैं। तो देखिए दशमलव है, दशमलव सारे नॉन जीरो डिजिट नंबर मतलब जो अशून्य है वो तो सार्थक अंक में होते ही हैं। और उसके बाद यहाँ पे एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, अब ये जीरो होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा क्योंकि दशमलव के बाद में लगा हुआ है। ओके, सो यहाँ पर कितने सार्थक अंक होंगे? एक, दो, तीन और चार। तो टोटल यहाँ पे चार सार्थक अंक होंगे। ओके, चलिए अगला सवाल देखते हैं, गैस के अणुओं की गति कैसी होती है। तो देखिए आप जानते हैं गैस के अणु जो होते हैं वो क्या फ्री स्पेस में गति करते हैं, तो इनकी गति त्रिविमी होती है, एक्स में भी, वाई में और जेड में भी। तो इनकी गति क्या होती है? त्रिविमी गति हुआ करती है। चलिए पहला सवाल हो गया। दूसरा, रॉकेट नोदन कार्य का सिद्धांत। तो भाई रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो होता है संवेग संरक्षण के नियम पर कार्य करता है। ओके, तो यहाँ पर संवेग संरक्षण का नियम कार्य करता है। रॉकेट के लिए एक और तृतीय नियम, न्यूटन का तृतीय नियम भी काम कर सकता है, परंतु यहाँ पर संवेग संरक्षण दिया गया तो करेक्ट आंसर यही है। Okay, M one V one plus M two U M two V two, M one U one plus M one V one equal to M one V one plus M two V two. मैं लिख देता हूँ एक बार संवेग संरक्षण का नियम, M one U one plus M two U two is equal to M one V one plus M two V two. जी हाँ, ये कहलाता प्रारंभिक संवेग और ये कहलाता अंतिम संवेग, और ये टोटल नियम कहलाता संवेग संरक्षण का नियम। अगला क्वेश्चन है भाई कि 0.1 अश्व शक्ति। ओके, देखिए एक अश्व शक्ति नहीं है, 0.1 मतलब एक बटे दस हॉर्स पावर कितना होगा? तो एक हॉर्स पावर कितना होता है? 746 का, तो डिवाइड बाई 10 कर दिया है तो भाई दशमलव तो तोड़ लो, चौहत्तर दशमलव छः वॉट. तो 0.1 हॉर्स पावर कितना होता है? 74.6 वाट. अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के तल पर भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान। तो मैंने आपको क्लास में बताया था कि भैया यहाँ पर जो त्रिज्या होती है थोड़ी सी ज़्यादा होती है और यहाँ पर त्रिज्या कम होती है, और जी का फॉर्मूला होता है capital G M upon R का स्क्वायर। ओके, तो अगर आर कम होगा तो जी का मान ज़्यादा होगा। तो गुरुत्वीय त्वरण कहाँ जा रहे हैं आप? ध्रुवों की तरफ जा रहे हैं, तो ध्रुवों की तरफ जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा? बढ़ता है।
ओके, मान क्या होता है? बढ़ता है। अब अगला क्वेश्चन है कि अधिक प्रत्यास्थ पदार्थ कौन सा है इसमें से? इसमें से सबसे ज़्यादा अधिक प्रत्यास्थ कौन सा है? कांच है, रबर है, इस्पात है, प्लास्टिक है। तो देखिए प्रत्यास्था का जो गुणांक होता है गामा इज इक्वल टू होता है प्रतिबल बटे विकृति। ओके, प्रतिबल बटे विकृति। अगर विकृति बहुत कम होगी तो उसकी प्रत्यास्था अधिक होगी और वो प्रत्यास्थ कहलाएगा। तो यहाँ पर जितने मटेरियल दिए गए हैं यहाँ पर सबसे कम विकृति किसकी है, आप इस चीज को पहचानने का प्रयास कीजिए। ओके, तो दिए गए ऑप्शंस में से सबसे अधिक प्रत्यास्थ कौन सा है? इस्पात है, क्योंकि देखिए रबर की प्रत्यास्था तो जो होती है कम होती है, प्लास्टिक भी रबर के आसपास ही आता है, कांच तो जो होता है उसको मैं अप्रत्यास्थ मान सकता हूं। ओके, थोड़ी सी भी अगर आप इसमें विकृति देंगे तो ये टूट जाएगा, तो ये तो अप्रत्यास्थ हो गया है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है? इस्पात होना चाहिए। स्टील भी हो सकता था इसकी जगह पे ऑप्शन, तो यहाँ पे इस्पात दिया है तो हम प्रत्यास्थ इस्पात को ही मानेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है कि पॉइजन निष्पत्ति का व्यवहार में मान बराबर है। तो पॉइजन रेशियो का जो मान होता है वो मिनिमम कितना होता है? माइनस वन, और अधिकतम मान कितना होता है? Zero point five. Okay, security purpose के लिए पॉइजन रेशियो का मान जो होता है, पॉइजन रेशियो जो हुआ करता है वो माइनस वन से लेकर के सिग्मा की वैल्यू माइनस वन से लेकर के अधिकतम कितनी होती है? ज़ीरो पॉइंट फाइव पॉजिटिव में। तो कह रहा है इसका कौन सा मान व्यवहार में संभव नहीं है? भाई माइनस फाइव जो होगा वो व्यवहार में संभव नहीं है। और आपके नॉलेज के लिए मैं बता देता हूं कि पॉइजन अनुपात क्या होता है। पॉइजन अनुपात को हम लोग सिग्मा से शो करते हैं और ये जो अनुपात हुआ करता है यह अनुप्रस्थ विकृति, ओके, अनुप्रस्थ विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति का अनुपात होता है। अनुप्रस्थ विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति का अनुपात हुआ करता है और इसकी वैल्यू कितनी है? असंभव वैल्यू है माइनस फाइव। ओके, अब यहाँ पर है रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। पूछा गया है क्षेत्रफल किस प्रकार की राशि है, तो यदि देखा जाए तो इसके दो जवाब हो सकते हैं कि क्षेत्रफल जो है, पहला तो इसका आंसर मैं कहूँगा कि क्षेत्रफल जो है व्युत्पन्न राशि है, मतलब ये डिराइव क्वांटिटी है। और यदि दूसरी चीज़ और है कि हाई लेवल पे बात की जाए तो जो एरिया होता है वो सदिश राशि होती है, क्योंकि एरिया का जो सदिश होता है वो उसका अभिलंब होता है। तो एक चीज़ हो सकती है, बट इसमें जितने लोगों ने व्युत्पन्न लिखा होगा उसका आंसर भी सही होगा। ओके, व्युत्पन्न ज़्यादा करेक्ट है। वेग समय ग्राफ का ढाल, वेग समय ग्राफ का ढाल क्या प्रदर्शित करता है? त्वरण, एक्सेलरेशन। क्यों? क्योंकि a is equal to होता है delta v upon delta t। बल और समयांतर के गुणनफल को क्या बोलते हैं? आवेग बोलते हैं। ओके, बल और समयांतर के गुणनफल को हम क्या बोलते हैं? आवेग। किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। कोई वस्तु कितना कार्य कर सकती है, उसकी कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कह सकते हैं। जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र कितना होता है? भाई फॉर्मूला ही आपको याद है जड़त्व आघूर्ण का, आई बराबर होता है एम आर स्क्वायर, तो विमीय सूत्र एम की पावर वन, एल की पावर कितना टू हो गया। पृथ्वी के तल के लिए पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। आई थिंक पृथ्वी के तल के लिए पलायन वेग का मान।
तो याद रखिएगा, पृथ्वी तल के लिए पलायन वेग का मान कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। एंड ये जो होता है V escape equals to formula आता है under root two G R से, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव से वाष्प अवस्था में परिवर्तन को क्या कहते हैं भाई? द्रव से वाष्प अवस्था में, द्रव से वाष्प अवस्था में परिवर्तन को क्या कहते हैं, आप ही बताइए। तो अंग्रेजी में इसे इवेपोरेशन बोलते हैं, ओके। और द्रव से वाष्प में बदलने को हिंदी में वाष्पीकरण बोलते हैं, वाष्पीकरण। और इसका उल्टा, वाष्प अगर द्रव में उल्टा जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे? संघनन। मगर द्रव से वाष्प में जाएगा तो क्या बोलेंगे? वाष्पीकरण, ओके। और वाष्प अगर द्रव में वापस जाएगा तो उसे हम क्या बोलेंगे? संघनन। चलिए आइएगा बात करते हैं इसके बाद सही जोड़ी, स्पीडोमीटर, ओके। तो स्पीडोमीटर क्या देता है? स्पीडोमीटर आपको तात्क्षणिक चाल देता है, ठीक है जी। विद्युत धारा कैसी क्वांटिटी है भाई? विद्युत धारा जो है अदिश राशि है। यहाँ पे विद्युत धारा अदिश लग रहा मुझे, हम्म, विद्युत धारा यहाँ पे अदिश आ जाएगा। देन कोणीय संवेग क्या होता है भाई? कोणीय संवेग कितना होता है? द्रव्यमान है, सदिश है, एक मिनट, ये थोड़ा सा डाउटफुल स्थिति है तो पहले अपन दूसरी चीज लगा देते हैं। गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है capital G M upon R square, बिल्कुल सही है। घूर्णन गतिज ऊर्जा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, भाई किलोवाट आवर किसका मात्रा है भाई? ऊर्जा की मात्रा है किलोवाट आवर। जड़त्व की माप होता है द्रव्यमान, बिल्कुल सही बात है। तो कोणीय संवेग बिल्कुल हो गया सदिश राशि, एल वेक्टर बराबर एम वी आर, बिल्कुल सही है, ओके। तो ये एल सदिश राशि हुआ करती है कोणीय संवेग। चलिए अगला देखिए, एक श, एक शब्द वाक्य में उत्तर लिखिए। अच्छा, वन वर्ड आंसर है कि मतलब अपन को एक शब्द में उत्तर लिखना है। पहला, प्रक्षेप गति का पाठ नहीं है, यहाँ पे पाथ कैसा होता है? तो भाई परवलयाकार, इसका जो पाथ होता है वो कैसा होगा? परवलयाकार होता है। परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध वस्तु के किस गुण को दिखलाता है? भाई ये किसको दिखलाता है? वस्तु का जड़त्व होता है, जो परिवर्तन के प्रति विरोध करता है उस गुण को क्या बोलते हैं? जड़त्व। द्रव्यमान ऊर्जा तुल्यता, लियो भाई equal to M C square, ये तो सबको याद है, आइंस्टाइन का फेमस समीकरण है ना, ये तो किसी को भूल ही नहीं सकता। एक त्रिभुजाकार फलक का द्रव्यमान केंद्र कहाँ पर होता है? ये उसके केंद्रक पे होता है। त्रिभुजाकार फलक का जो द्रव्यमान केंद्र होता है वो उसके कहाँ पे होता है? केंद्रक पे हुआ करता है। श्यानता का एस आई मात्रक क्या है? ओके, श्यानता का एस आई मात्रक बताना है आपको। देखिए तो इसको हम बना सकते हैं, क्या है हमारे पास श्यानता का जो विमी सूत्र होता है वो हमें याद रहता है। श्यानता को नीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और नीटा का जो विमी सूत्र वो कितना होता है? वो होता है एम एल की power minus one and T की पावर माइनस वन। तो एम एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस वन, ये श्यानता का विमी सूत्र हुआ करता है। तो यहाँ से आप बना सकते हैं kilogram, okay, kilogram metre inverse और सेकेंड इनवर्स। तो kilogram metre inverse second inverse होता है। और हाई लेवल में एक इसकी और यूनिट होती है जिसको बोलते हैं हम पास्कल सेकेंड। क्या बोलते हैं? Pascal second. तो kilogram metre inverse second inverse कर लीजिए या पास्कल सेकेंड भी कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर मैं कहूंगा आप अपने लेवल पे लिख करके आइए, kilogram Metre inverse second inverse. चलिए अगला, एक मोल गैस के लिए आदर्श गैस समीकरण लिखिए। तो भैया एन मोल गैस के लिए होता है PV equal to N R T, तो एक मोल गैस के लिए हो जाएगा PV equal to R T, एक मोल गैस के लिए। तुल्यकाली उपग्रह का परिक्रमण काल कितना होता है? कितना लिखा है, कितना है? 24 घंटे, क्योंकि जो तुल्यकारी उपग्रह होते हैं वो पृथ्वी के साथ साथ घूमते हैं किसी विशेष लोकेशन को ध्यान में रखते हुए, तो इसका जो परिक्रमण काल होता है वो कितना होता है? 24 घंटे हुआ करता है। तो ये था हमारा पहला पार्ट फिजिक्स का, जिसमें हमने छोटे-छोटे क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। ओके, अब इसके बाद दो मार्क्स, तीन मार्क्स और चार मार्क्स के क्वेश्चन जो हैं वो मैं आपको अलग से सेकेंड पार्ट इसका वीडियो का आएगा, उसमें मैं आपको जरूर बताऊंगा। मित्रों कैसा लगा आपको हमारा सोल्यूशन कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। मजा आ रहा है तो ऐसे ही वीडियो आपके लिए और मैं बनाता रहूंगा। बस हमें मोटिवेट करते जाइए। आपका बहुमूल्य और कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।